नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWS BHARAT में। मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। धर्म, विश्वास और आस्था एक दूसरे के पूरक हैं, जो मानव जीवन में गहरे अर्थ प्रदान करते हैं। ऐसे ही कभी-कभी दैवीय चमत्कार भी देखने को मिलते हैं, जो इंसानों की समझ से परे होते हैं। ये चमत्कार न केवल आस्था और विश्वास को मजबूती प्रदान करते हैं, बल्कि जीवन में एक नई आशा और उत्साह भी भरते हैं। जब लोग दैवीय चमत्कारों का अनुभव करते हैं तो उनके भीतर एक गहरी श्रद्धा का संचार होता है, जिससे उनका जीवन सकारात्मक दिशा में बदल सकता है। दैवीय चमत्कार मानवता को याद दिलाते हैं कि जीवन में कुछ चीजें केवल आस्था और विश्वास से ही संभव होती हैं। कुछ ऐसा ही नजारा देखने को मिला है हरदोई में, जहां सुरसा में नीम के पेड़ पर हनुमान जी का अद्भुत आकार दिखा। जी हां, देखिए ये रिपोर्ट। हरदोई के विकासखंड सुरसा के कसरावा में शिव मंदिर से सटे नीम के पेड़ पर हनुमान जी का आकार प्रकट होने से पूरे क्षेत्र में धार्मिक उत्सव का माहौल है। सुबह से ही सैकड़ों भक्त इस चमत्कार का दर्शन करने के लिए पहुंच रहे हैं। स्थानीय लोगों और भूमि मालिक भवानी सिंह ने जानकारी देते हुए कहा कि नीम के पेड़ में हनुमान जी का पूरा आकार स्पष्ट दिखाई दे रहा है और इसमें कोई दो राय नहीं है। भक्तों ने बताया कि इस अद्भुत अनुभव के बाद चबूतरा बनवाने और अखंड पाठ करवाने के साथ साथ कन्या खिलाने और भंडारे का आयोजन करने का भी निर्णय लिया गया है। भक्तों का मानना है कि कलयुग में माता रानी के श्री लंगूर हनुमान जी का प्रकट होना एक शुभ संकेत है। उन्होंने बताया कि इस अद्भुत दृश्य ने उन्हें गहरी श्रद्धा से भर दिया है और वे अपने अपने घरों से हनुमान जी की जय जयकार करते हुए यहाँ पहुंचे हैं। यहाँ की जय जयकार और उत्सव ने पूरे नगर में एक नई ऊर्जा का संचार किया है। भक्तों का मानना है कि ये हनुमान जी का आशीर्वाद है, जो उन्हें दर्शन देकर उनकी मनोकामनाओं को पूरा करेंगे।
प्रकट हुए हैं अब इनकी पूजा सेवा भाव पहले से ही होती रही है नीम की, अब और ज़्यादा हो, हो जाएगी।
जी। जी।
और सौ साल से ऊपर पेड़।
सुबह से यहाँ गांव वालों का तांता लगा रहा, हमने देखा सुना भी कि काफ़ी लोग आए, दर्शन किए, देख करके चले गए। तो आपको देखने से लगता है कि हनुमान जी हैं?
बिल्कुल बिल्कुल हैं, हाँ, गदा दिख रही है, हनुमान जी का चेहरा दिख रहा है, उसके बाद हनुमान जी का पत्थर भी जो है दिख रहा है।
गदा बिल्कुल गदा दिख रही है। भैया आपका शुभ नाम क्या है?
ठाकुर भवानी सिंह कसरावा।
जी, ये शहर कोतवाली लगता है?
हाँ, शहर कोतवाली।
जी। तो जैसा कि आप लोगों ने देखा, इस नीम के वृक्ष में हनुमान जी का प्रतिबिंब ये साक्षात दिखाई दे रहा है। एक तरफ गदा दिखाई दे रही है, एक तरफ पहाड़ दिखाई दे रहा है, हनुमान जी का चेहरा भी दिखाई दे रहा है और नीचे अंग प्रत्यंग जैसा कि यहाँ पर मंदिर पहले से बना हुआ है और सुबह से लोगों का तांता लगा हुआ है। लोग आते हैं, दर्शन करके चले जाते हैं।
आज हमारे भैया भवानी सिंह भी आए, जैसा कि इनके सबके मुखारविंद से सुनने को मिला कि यहाँ पर हनुमान जी प्रकट हुए हैं और इनका चबूतरा और जो भी इनसे सबसे हो सकेगा वो किया जाएगा।
तैयार कराया जाए।
हरदोई से cnews संवाददाता सरोज तिवारी की रिपोर्ट। देखा जाए तो हरदोई के सुरसा में हनुमान जी के इस अद्भुत चमत्कार ने क्षेत्र के भक्तों में एक नया उत्साह भरा है। ये घटना श्रद्धा और भक्ति का प्रतीक है, जो हनुमान जी के प्रति गहरी आस्था को दर्शाती है। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS BHARAT.